कि अब अलेकुम एवरीबडी यूर्फेविट सीनीज है तोड़े विया गोना डिसके से चप्ट नबर 32 ऑफ जनेटिक्स मेटाबलिसम दा प्रोटेन सिंथिस लेट्स गो जनेटिक कोड जस्ट आपने रीट करने इसका आपको कॉंसराट पता हो के कोड़ों जो है वो क्या हो तोड़ी इसके प्रोट्शन के लिए ठीक है और उसके बाद क्रेकरी स्टक्स जिस जो हो आप नचेसरे करने इनके आपको नेम्स पता हो और इनका फंक्शन का पधस्ञेंठ से or ज सके बाद यह आपने करनी है उसके बाद components required for the translation इनके जस्के आपने नेम्स करने हैं, for example AminoSides, Transfer RNA, AminoSides, Transfer RNA, Synthes हमें चाहिए होते हैं, Messenger RNA, Ribosomes, इनके जस्के आपने नेम्स करने हैं, लेकिन जहां से आपने A, P, and E Sites जो हैं, इनका function आपको पता हो कि A side पर कौन सा transfer RNA एड होता है, P side प इनर्जी सोर्सेज भी आपने करना है, इनर्जी सोर्सेज जो है, यह है इन परेग्राफ आपने MSQS करेड़ेट करना है, उसके बाद codon recognition बाइदार transfer आ रहे हैं, इसके अंतर verbal hypothesis यह आपने अच्छे से करना है, इस वेरी वेरी easy, आपको नेम मुश्किल लग रहा होगा है, and after that, steps in the translation, आपने करना है, initiation, अच्छे से करना है, इसके अंतर shine dal governance sequence जो दिया हो है, यह separately uq उच रहाता है, ठीक है, यह आपने अच्छे से करना है, और उसके बाद 5 cap initiation codon भी, यह वाला भी आपने steps करना है, elongation भी आपने सारे करना है, these are very important, और इसके बाद यहां पर यह जो यहां पर different के दिये हो है, for example, piromycin का कहां पर होते है, ठीक है, और उसके बाद data cyclins का कहां होता है, rithromycin का कहां पर effect होता है, तो यह आपको पता हो, ठीक है, और उसके बाद termination भी आपने करना है, ठीक है, और उसके बाद translation, protein folding, protein targeting, यह जश्ट आपने read करना है, for the mcqs point of view, और उसके बाद core and post-transcriptional, post-translational, sorry, modifications आपने करनी है, सारी, and these are very important, and this is a UQ, यह सारी आपने करनी है, other core and modifications भी करनी है, आपने, protein degradation आपने read करना है, यह पहले आपने क्या होगा है, ubiquitin protein system system वाला, ठीक है?